हे हाय एवरीवन, सो आज हम बात करने वाले हैं aggregator business model के बारे में। Aggregator business model आखिरकार क्या होता है और इसे करते कैसे हैं, आज हम जानेंगे इस वीडियो में। लाइक उसके काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारे ऐसे ब्रांड हैं जो कि aggregator business model में डील करते हैं, काम करते हैं। लेकिन एज ऑलवेज मैं ग्रॉसरी का ही एग्जाम्पल लूँगा, because grocery का जो business model है काफ़ी लोग पसंद करते हैं और Grocery के business model के बारे में जानना चाहते हैं। तो आज हम बात करेंगे grocery aggregator business model के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे channel पे पहली बार आए हैं तो channel को लाइक, शेयर एंड subscribe ज़रूर करिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं aggregator business model. Aggregator हम किसे कहते हैं? Aggregator हम बोलते हैं जो startup है, जो ब्रांड है, जिसके ऊपर आप जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, यानी कि जो ब्रांड है, लाइक मैं अगर एग्जांपल दूँ तो ओला है, ऊबर है, ठीक है, ओयो है, बिग बास्केट है, ग्रोफर्स है, तो ये सब है aggregator platform, यानी कि ये ब्रांड्स हैं और ये सर्विसेज देती हैं। तो आखिरकार aggregator business model ज़्यादातर अभी क्यों चल रहा है? क्योंकि मोस्टली जो भी बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, जिसका मैंने नाम बताया आपको, स्विगी है, जोमेटो है, ऊबर है, ओला है, ग्रोफर्स है, ठीक है, बहुत सारे हैं ब्रांड जो पॉपुलर हैं काफ़ी, तो वो सारे aggregator business model पे ही फर्स्टली ध्यान क्यों देते हैं और उसी model पे क्यों काम करते हैं? तो हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मार्केट हैं जो कि अनऑर्गेनाइज्ड है, जैसे कि ऊबर है, ठीक है, जैसे कि ग्रॉसरी है। मैं ग्रॉसरी के ही बारे में क्यों बात करता हूँ ज़्यादातर अपने वीडियो में, क्योंकि ग्रॉसरी का business model काफ़ी लोग पसंद करते हैं और इंडिया में काफ़ी अच्छे तरीके से ये model चल रहा है। कहीं आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर के बैठे बैठे ग्रॉसरी ऑर्डर कर सकते हैं। और इस aggregator model से जो दूसरा फ़ायदा मिल रहा है, किसको मिल रहा है? जो छोटे दुकान वाले हैं, जो कि स्टोर वाले हैं, जो कि बेचारे एक ऐसे लोकेशन पे हैं जहाँ पे कोई भी फुटफॉल नहीं है, उनका धंधा पानी सही से चल नहीं रहा है, वो बेचारे मक्खी मार रहे हैं ना, उनके पास कोई ऑर्डर्स नहीं आ रहा है, वॉक करके कोई आ नहीं रहे हैं लोग। क्यों? Because everything is online, मतलब हर चीज़ ऑनलाइन हो चुका है, तो उनको कोई पूछ नहीं रहा है। तो क्या हो रहा है इससे? Aggregator model से उन्हें भी सपोर्ट मिल रहा है और वो भी पैसा अच्छा अर्न कर पा रहे हैं। तो aggregator business model, इसमें होता क्या है? लाइक आप entrepreneurs चाहते हैं अपना एक startup करना, ठीक है, ग्रॉसरी में करना चाहते हैं या फिर ये फूड्स में, रेडीमेड फूड्स में करना चाहते हैं, टिफ़िन में करना चाहते हैं, किसी में भी करना चाहते हैं, तो आपका startup है, एक ब्रांड है, तो आपका जो प्लेटफॉर्म है वो आप है aggregator, ठीक है। तो aggregator model में आप सभी startup वालों को टाई अप करना पड़ता है सभी सुपर मार्केट से जो भी सर्विस दे रहे हैं। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ ग्रॉसरी का, आप कोई भी सर्विस लोगों तक पहुँचा रहे हैं किसी भी क्रिएटिव लाइन में तो आप उससे टाइप करते हैं। लेकिन मैं अगर बात ग्रॉसरी कर रहा हूँ तो जितने भी छोटे स्टोर्स हैं, जो भी लोकेशन पे हैं, जो भी पिन कोड्स पे हैं, किसी भी एरिया में हैं, उन सभी स्टोर्स से आप टाइप करते हैं। आप aggregator हैं, आपका startup है, आप, आपका एक ब्रांड है, ठीक है। और बड़े बड़े सुपर मार्केट्स हैं जो भी हैं, छोटा बड़ा, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैं आप एक ही सुपर मार्केट से जाके आप टाइप कर लो, नहीं। ग्रॉसरी का बिजनेस कर रहे हैं आप, आपका startup है, आप aggregator हैं, तो जितने भी स्टोर्स हैं, छोटा स्टोर हो या फिर बड़ा स्टोर हो, बड़ा सुपर मार्केट हो या बड़ा ब्रांड हो, कहीं भी, तो aggregator business model में यही होता है कि आप टाइप करते हैं उन सभी से, ठीक है, उन सारे छोटे सेलर्स बड़े सेलर्स से। उसके बाद उनसे आप इमेजेस लेते हैं उस सर्विस का जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं, लोगों तक पहुंचा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद उनसे आप प्राइसिंग ले रहे हैं, प्राइसिंग ले रहे हैं, उसको लेके आप अपने प्लेटफॉर्म पे, यानी कि aggregator प्लेटफॉर्म जो आपका ब्रांड है वहाँ पे उसे लिस्ट कर देंगे। उसका डायरेक्ट जो कस्टमर है आपके प्लेटफॉर्म पे आता है, कोई भी चीज़ बुक करता है, तो बुक करने के बाद आप वो जो ऑर्डर है वो ट्रांसफ़र करते हैं सेलर्स को, ठीक है, जो आपका जो पार्टनर है, जिसने जिसके साथ आपने पार्टनरशिप किया है, ठीक है। उसके बाद आपका जो डिलीवरी बॉय है, यानी कि इसमें खर्चा आपको बहुत कम करना होता है, क्योंकि aggregator business model इसी को कहते हैं जिसमें खर्च कम हो, तो आप किसी लॉजिस्टिक वाले से टाइप नहीं करेंगे, आपका खुद का जो लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट, यानी कि आपके खुद का जो डिलीवरी बॉयज़ हैं, जो कि दो घंटे में या फिर तीन घंटे में जो प्रोडक्ट्स हैं उसे डिलीवर कर दे कस्टमर के पास, तो ठीक है। तो आपका जो डिलीवरी पार्टनर है खुद का, जो डिलीवरी बॉयज़ जिसे आप हायर करते हैं, वो जाएगा सेलर के स्टोर पे, वहाँ से ग्रॉसरी को पिकअप करेगा और फिर कस्टमर के पास उसे, उसके डोर स्टेप, कस्टमर के डोर स्टेप पे उसे ड्रॉप कर देगा, ठीक है। तो ये कितना सिंपल हो गया। aggregator का खुद का प्लेटफॉर्म है, ब्रांड है, और जो डिलीवरी बॉयज़ हैं उन्होंने खुद हायर कर रखा है, आपने आपको खुद हायर करना होगा अगर आप startup कर रहे हैं तो आपका प्लेटफॉर्म है। तो क्या हो रहा है कि इससे कॉस्टिंग बच रही है। अगर आप डिलीवरी करने के लिए किसी और लॉजिस्टिक पार्टनर्स को अगर हायर करते हैं, अगर उनसे उनकी हेल्प लेते हैं या फिर उनसे टाइप करते हैं, तो उनका जो प्राइसिंग होता है वो अप होता है, डाउन होता है। अगर ज़्यादा आप उन्हें ऑर्डर्स दे रहे हैं तो उनके पास वो आपको प्राइसिंग कम कर देंगे, ठीक है। लेकिन आपके पास इनिशियल लेवल में थोड़ा सा कम ऑर्डर आ रहा है, तो आप कोशिश करिए कि अपने खुद के जो डिलीवरी बॉयज़ हैं उसे हायर कर लीजिए अपने model के लिए, अपने aggregator model के लिए, अपने startup के लिए, ठीक है। इस model में, aggregator model में एक और आपको फ़ायदा क्या होता है, आपको सिर्फ मार्केट में जो स्टोर्स हैं, सुपर मार्केट से, उससे टाइप करना होता है। आपको अपना जो वेयर हाउस है उसे लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं, यानी कि आपको ये ज़रूरत नहीं है कि आप कहीं जा रहे हैं एक ऐसे लोकेशन पे जहाँ पे आपको एक बड़ा सा वेयर हाउस लेने की ज़रूरत पड़ जाएगी, आपको पैसा ज़्यादा लगाना पड़ जाएगा, उसमें स्टॉक भी रखना होगा, तो उसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है आपको। वहाँ से आप वेयर हाउस को कट कर रहे हैं, वो लाइन हटा रहे हैं, आप वेयर हाउस का जो model है उसे हटा रहे हैं। सिर्फ aggregator business model, यानी कि आप और आपका खुद का जो है जो सारा सिस्टम है आपका खुद का, यानी कि डिलीवरी बॉय भी आपका है और आपका प्लेटफॉर्म है, बस आपको टाइप करना है जो भी सेलर्स हैं, और जैसे ही आपका प्रोडक्ट सेल आउट होता है, बिकता है, कस्टमर आपका आपके प्रोडक्ट का पैसा आपको पे कर देता है, तो आप क्या करते हैं, क्योंकि सेलर का प्रोडक्ट है तो सेलर जो सोल्ड आउट कर रहा है प्रोडक्ट्स जो भी सर्विस है, ठीक है, उसके उसके लिए तो जो पैसा होगा उसमें से आपको कमीशन मिल जाएगा, ठीक है। जो भी पैसा कस्टमर आपको पे कर रहा है आपके प्लेटफॉर्म के ऊपर में, तो आप अपना कमीशन रख के काट के और आप फिर जो रेस्ट ऑफ अमाउंट है वो आप पे कर देते हैं आपके जो पार्टनर्स हैं, डिलीवरी ये सेलर्स हैं जो आपके एग्री, जो भी सेलर्स सुपर मार्केट है या फिर छोटे सेलर हैं, बड़े सेलर हैं, उसको अपना पैसा काट के कमीशन आप उसे फिर ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं। तो now days aggregator जो Business Model है काफ़ी अच्छे तरीके से लोग कर रहे हैं और बड़े बड़े ब्रांड्स भी हैं, आप जानते हैं। कोशिश करिए कि आप अगर न्यू लेवल पे स्टार्ट कर रहे हैं, नए नए हैं, तो ज़्यादा चीज़ों को आप फैलाइए मत, ज़्यादा पैसा अपना स्पेंड मत करिए वेयर हाउसिंग पे और बहुत सारी चीज़ों पे। Aggregator Business Model पे स्टार्ट करिए इनिशियली इनिशियली और टाइप करिए स्टोर से और बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हैं aggregator Business Model पे। तो I hope आपको पसंद आया होगा आज का वीडियो और समझ में आया होगा कि aggregator Business Model आखिरकार किसे कहते हैं। तो बस यही था आज का वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगी तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पहली बार आए तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो बस मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। So entrepreneurs, this is Aadarsh and you are watching Business with Aadarsh Singh, signing off.